नमस्कार। आकाशवाणी से प्रस्तुत है समाचार संध्या। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने यूक्रेन संकट की फिर समीक्षा की। ऑपरेशन गंगा के तहत विशेष उड़ानों के ज़रिए यूक्रेन के पड़ोसी देशों के रास्ते अब तक लगभग दस हज़ार आठ सौ भारतीय वापस लाए गए। अगले 24 घंटों में वायुसेना के चार ग्लोबमास्टर विमान सहित 16 उड़ानें संचालित की जाएँगी। संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद ने यूक्रेन में मानवाधिकारों के कथित उल्लंघन की निगरानी के लिए जाँच आयोग नियुक्त करने का निर्णय किया। मणिपुर में विधानसभा चुनाव के दूसरे और अंतिम चरण की सभी तैयारियाँ पूरी, मतदान कल सुबह सात बजे से शाम चार बजे तक होगा। उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव के सातवें और अंतिम चरण का प्रचार कल संपन्न होगा। रेलगाड़ियों को टकराने से बचाने के लिए कवच प्रणाली का सफल परीक्षण। पाकिस्तान के पेशावर में शिया मस्जिद में बम विस्फोट में छप्पन लोग मारे गए। मोहाली में श्रीलंका के साथ पहले क्रिकेट टेस्ट मैच के पहले दिन का खेल समाप्त होने तक भारत की छह विकेट पर तीन सौ सत्तावन रन और माउंट मांगानुई में आईसीसी महिला क्रिकेट विश्व कप के अपने आरंभिक मैच में वेस्टइंडीज ने न्यूजीलैंड को तीन रन से हराया। समाचार संध्या में नीलम मलकानिया के साथ मैं विमलेंदु पांडे। श्रोताओं से अपील है कि कोविड से सुरक्षित रहने के लिए कृपया इन चार सरल उपायों का पालन अवश्य करें। पूर्ण टीकाकरण कराएँ, मास्क पहनें, दो गज की सुरक्षित दूरी बनाए रखें और हाथ और चेहरा साफ़ रखें। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज यूक्रेन की स्थिति की समीक्षा की। प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में इस बैठक में केंद्रीय मंत्री डॉक्टर सुब्रमण्यम जयशंकर और पीयूष गोयल, राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल, विदेश सचिव हर्षवर्धन श्रृंगला और अन्य वरिष्ठ अधिकारी भी शामिल हुए। प्रधानमंत्री ने दो दिन पहले भी इस मुद्दे पर बैठक की थी। श्री मोदी यूक्रेन संकट पर लगातार उच्च स्तरीय बैठकें कर रहे हैं।
ऑपरेशन गंगा के अंतर्गत अब तक यूक्रेन के पड़ोसी देशों से विशेष उड़ानों के जरिए करीब दस हजार आठ सौ भारतीयों को स्वदेश लाया गया है। विदेश मंत्रालय ने कहा है कि अब तक बीस हजार से अधिक भारतीयों ने यूक्रेन छोड़ दिया है। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता अरिंदम बागची ने कहा कि पिछले 24 घंटे में 18 उड़ानों से करीब चार हजार भारतीयों को स्वदेश लाया गया है।
उन्होंने कहा कि यूक्रेन के पड़ोसी देशों से अब तक 48 उड़ानें संचालित की गई हैं। अगले 24 घंटे में 16 और उड़ानें संचालित की जाएंगी। इसमें भारतीय वायुसेना के सी सत्रह विमानों की चार उड़ानें भी शामिल हैं। यूक्रेन में फंसे प्रत्येक भारतीय को निकाले जाने तक विशेष उड़ानों को जारी रखने का भरोसा दिलाते हुए श्री बागची ने कहा कि विशेष उड़ानों के संचालन से यूक्रेन सीमा पार कर चुके अधिकतर भारतीयों की स्वदेश वापसी सुनिश्चित की गई है।
There will be some more left. We will continue to schedule flights, not only to bring those people back who have already crossed over, but also those who will or who are yet to cross over from Ukraine itself right now. So I just wanted to assure people who think the flights are ending, no, flights will continue till we manage to get the, everybody out who can leave Ukraine.
निकासी अभियान के बारे में श्री बागची ने कहा कि यूक्रेन के पूर्वी भाग विशेषकर खार्किव और पिसोचिन पर सबसे अधिक ध्यान दिया जा रहा है। उन्होंने कहा कि यूक्रेन में भारतीय मिशन ने कुछ बसों की व्यवस्था की है। खार्किव में करीब 300, पिसोचिन में 900 और सुमी में 700 से अधिक भारतीय फंसे हुए हैं।
We managed to get five buses already. Yesterday, I think two buses left, taking them to Lviv. Today, three buses have left. I think they're trying to reach the Moldovan border. We're looking at whatever ways to get them out into a safe zone. Uh, we're looking at more buses as we can. A couple of more buses should happen later in the evening, tomorrow. So that process has begun. I have seen messages from many people who are stuck there saying, look, I wanted to assure them that we are aware that they are there. We are monitoring the situation and we are trying our best. See how fast you can get your way safely in an organized manner.
रक्षा मंत्रालय ने यूक्रेन के खार्किव में भारतीय नागरिकों के लिए परामर्श जारी किया है। उनसे मनोबल बनाए रखने और अन्य भारतीयों के साथ उपलब्ध जानकारी साझा करने को कहा गया है। विद्यार्थियों से कहा गया है कि वे अपने पास जरूरी चीजों की छोटी किट तथा सफेद झंडा या सफेद कपड़े का टुकड़ा रखें और जरूरत पड़ने पर उसे हिलाकर अपने बारे में जानकारी दें।
यूक्रेन में मानवाधिकारों की निगरानी के लिए संयुक्त राष्ट्र की सर्वोच्च मानवाधिकार संस्था ने तीन सदस्यीय आयोग नियुक्त करने का निर्णय लिया है। मानवाधिकार परिषद में कई पश्चिमी देशों ने रूस के हस्तक्षेप के बाद इस संबंध में प्रस्ताव रखा था, जिसके पक्ष में बत्तीस जबकि विरोध में दो मत पड़े। तेरह सदस्य मतदान से अनुपस्थित रहे। अनुपस्थित देशों में चीन भी शामिल है, जबकि प्रस्ताव का विरोध केवल रूस और इरिट्रिया ने किया। यूक्रेन ने रूस की सैनिक कार्रवाई के विषय में संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद में तत्काल बहस की मांग की थी, जिसमें अधिकतर सदस्यों ने रूस की निंदा की।
यूक्रेन में ज़पोरिजिया परमाणु शक्ति संयंत्र पर बमबारी के बाद रूस ने उसे अपने नियंत्रण में ले लिया है। यूक्रेन के अधिकारियों के अनुसार यूरोप के इस सबसे बड़े परमाणु ऊर्जा संयंत्र में रूस की बमबारी के बाद आग लग गई थी। हालाँकि अब ये सुरक्षित है, विकिरण का स्तर भी सामान्य बताया गया है।
विश्व के कई नेताओं ने एक पूरे महाद्वीप की सुरक्षा खतरे में डालने का आरोप रूस पर लगाया है। यूक्रेन के राष्ट्रपति ने रूस को परमाणु आतंक फैलाने का भी दोषी ठहराया है। अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन और कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो ने कहा है कि रूस को ऐसे हमले फ़ौरन रोकने चाहिए। ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन ने कहा है कि ये हमले पूरे यूरोप की सुरक्षा के लिए सीधा खतरा है। इन तीनों नेताओं ने यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोदिमीर जेलेंस्की से फ़ोन पर बातचीत की। ये समाचार हमारी website news on A I R dot com slash Hindi और हमारे mobile app news on A I R पर भी उपलब्ध हैं।
सुनो ना, सोच रहा हूँ अपना बिज़नेस क्यों ना बढ़ा लूँ।
हाँ? तो रोका किसने है? हाँ?
रोका तो किसी ने नहीं, पर समझ नहीं आ रहा कि मदद किससे मांगूं।
<laughs> मुझसे।
तुमसे तो अच्छा बताओ फिर।
आकाशवाणी है ना? मैंने सुना है उसका नेटवर्क देश भर में फैला है।
पर उससे मेरा क्या फ़ायदा?
देखो, फ़ायदा है। जिस शहर में चाहो विज्ञापन की मदद से उपभोक्ताओं तक पहुँच जाओ।
पर अब ये भी तो बता दो कि आकाशवाणी से संपर्क कैसे करूँ।
बहुत आसान है, मैं बताती हूँ। नंबर नोट करो, आठ सात शून्य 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 एक चार दो चार दो।
ओ आठ सात शून्य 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 एक चार दो चार दो।
हम्म हम्म हाँ।
लो अभी फ़ोन लगाता हूँ आठ सात शून्य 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 एक चार दो चार दो पर।
समाचार संध्या में आपका फिर स्वागत है। मणिपुर में विधानसभा चुनाव के दूसरे और अंतिम चरण के मतदान की सभी तैयारियाँ पूरी कर ली गई हैं। कल सवेरे सात बजे से शाम पांच बजे तक वोट डाले जाएँगे। इस चरण में दस जिलों की बाईस सीटों के लिए दो महिलाओं सहित बानवे उम्मीदवार मैदान में हैं। हमारे संवाददाता ने बताया है कि पांच विधानसभा क्षेत्रों के बारह मतदान केंद्रों पर भी कल ही पुनर्मतदान होगा।
मणिपुर में अंतिम चरण के चुनाव में बानवे उम्मीदवारों में से भाजपा ने 22 उम्मीदवार और कांग्रेस ने 18 उम्मीदवारों को मैदान में उतारा। एनपीपी और एनपीएफ पार्टियाँ भी 10-10 सीटों पर अपनी किस्मत आजमा रही हैं। सभी मतदान अधिकारी आज शाम तक अपने निर्धारित मतदान केंद्रों पर पहुँच गई हैं और उन्होंने मतदान केंद्रों की स्थापना शुरू कर दी है। थौबाल विधानसभा क्षेत्र के सभी मतदान केंद्रों सहित 223 मतदान केंद्रों पर पूरी तरह से महिला मतदान अधिकारी तैनात रहेंगे। अंतिम चरण में 29 मॉडल मतदान केंद्र होंगे। चुनाव अधिकारियों ने बताया है कि सभी मतदान केंद्रों पर वेबकास्टिंग, वीडियोग्राफी और कोविड सुरक्षित चुनाव की व्यवस्था की गई है। सभी मतदान केंद्रों पर पर्याप्त संख्या में अर्धसैनिक बल के जवानों को तैनात किया गया है। आकाशवाणी समाचार के लिए इम्फाल से जे जे थोकचोम।
मणिपुर उच्च न्यायालय ने राज्य विधानसभा चुनाव के दूसरे चरण के कल होने वाले मतदान में हईरोक विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र के सभी युवा मतदाताओं की जन्मतिथि का सत्यापन करने के निर्देश दिए हैं। मणिपुर के मुख्य निर्वाचन अधिकारी कार्यालय के अनुसार हईरोक विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र में 18 वर्ष की आयु पूरी कर रहे सभी युवा मतदाताओं की जन्मतिथि सत्यापन के पूरे इंतजाम कर लिए गए हैं। हईरोक विधानसभा क्षेत्र में सभी मतदान केंद्रों पर अलग से सत्यापन काउंटर बनाए जाएँगे और ऐसे मतदाताओं को वोट डालने से पहले अपनी आयु या जन्मतिथि प्रमाणित करने वाले वैध दस्तावेज दिखाने होंगे।
उत्तर प्रदेश में सातवें और अंतिम चरण का प्रचार तेज हो गया है। चुनाव प्रचार कल शाम समाप्त हो जाएगा। हमारे संवाददाता ने बताया है कि भाजपा के वरिष्ठ नेता और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दो दिनों तक वाराणसी में रहते हुए विभिन्न चुनावी कार्यक्रमों में भाग लेंगे।
वाराणसी में आज सियासी दिग्गजों का जमावड़ा रहा। वरिष्ठ भाजपा नेता और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मलदहिया से काशी विश्वनाथ मंदिर तक रोड शो किया। इससे पहले प्रधानमंत्री ने मिर्जापुर में एक रैली को संबोधित करते हुए कहा कि उनकी सरकार ने कोरोना काल के दौरान दुनिया के विभिन्न हिस्सों में फंसे नागरिकों को वापस लाने का काम वंदे भारत मिशन के तहत किया और अब यूक्रेन से भी ऑपरेशन गंगा के तहत छात्रों को वापस लाया जा रहा है। प्रधानमंत्री कल वाराणसी में एक रैली को संबोधित करेंगे। पूर्व कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी और कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा ने आज सुबह काशी विश्वनाथ मंदिर में दर्शन किए और उसके बाद पिंडरा इलाके में एक रैली को संबोधित किया। सुशील चंद्र तिवारी, आकाशवाणी समाचार, वाराणसी।
असम में विधानसभा की माजुली सीट पर उपचुनाव के लिए सात मार्च को वोट डाले जाएँगे। राज्यसभा के लिए चुने जाने के बाद इस सीट से केंद्रीय मंत्री सर्बानंद सोनोवाल के इस्तीफे के बाद ये उपचुनाव कराया जा रहा है। अंडमान निकोबार द्वीप समूह में पंचायत और नगर निगम चुनाव का प्रचार अभियान आज शाम समाप्त हो गया। मतदान 6 मार्च को होना है। 800 केंद्रों पर कुल दो लाख सत्तानवे हजार नौ सौ चालीस मतदाता अपने मताधिकार का प्रयोग करेंगे। मतगणना 8 मार्च को होगी। Bharatiya Janata Party, Congress, Telugu Desam Party, DMK और सीपीएम के अलावा दो स्थानीय पार्टियाँ और निर्दलीय उम्मीदवार चुनाव मैदान में हैं।
आगे बढ़ने से पहले मुख्य समाचारों पर एक नजर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने यूक्रेन संकट की फिर समीक्षा की। ऑपरेशन गंगा के अंतर्गत विशेष उड़ानों के जरिए यूक्रेन के पड़ोसी देशों के रास्ते अब तक लगभग दस हजार आठ सौ भारतीय वापस लाए गए। अगले 24 घंटों में वायुसेना के चार ग्लोब मास्टर विमान सहित 16 उड़ानें संचालित की जाएंगी। संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद ने यूक्रेन में मानवाधिकारों के कथित उल्लंघन की निगरानी के लिए जांच आयोग नियुक्त करने का निर्णय किया। मणिपुर में विधानसभा चुनाव के दूसरे और अंतिम चरण की सभी तैयारियां पूरी, मतदान कल सुबह सात बजे से शाम चार बजे तक होगा।
उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव के सातवें और अंतिम चरण का प्रचार कल संपन्न होगा। रेलगाड़ियों को टकराने से बचाने के लिए कवच प्रणाली का सफल परीक्षण। पाकिस्तान के पेशावर में शिया मस्जिद में बम विस्फोट से छप्पन लोग मारे गए। मोहाली में श्रीलंका के साथ पहले क्रिकेट टेस्ट मैच के पहले दिन का खेल समाप्त होने तक भारत के छह विकेट पर तीन सौ सत्तावन रन और माउंट मौंगनुई में आईसीसी महिला क्रिकेट विश्व कप के अपने आरंभिक मैच में वेस्टइंडीज ने न्यूजीलैंड को तीन रन से हराया।
रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने घोषणा की है कि रेल दुर्घटनाओं को रोकने के लिए स्वदेश में विकसित कवच प्रणाली का परीक्षण सफल रहा है। रेल मंत्री ने आज सिकंदराबाद के नजदीक परीक्षण स्थल का निरीक्षण किया। रेलवे को दुर्घटना रहित बनाने के लिए स्वचालित ट्रेन सुरक्षा प्रणाली कवच को डिजाइन किया गया है। श्री वैष्णव ने कहा कि कवच के कारण सामने से आ रहे एक अन्य रेल इंजन से 380 मीटर पहले ही ट्रेन स्वचालित रूप से रुक गई। दो ट्रेनों को परस्पर टकराने से बचाने की ये दुनिया की सबसे सस्ती सुरक्षा प्रणाली होगी। रेल अधिकारियों ने बताया कि कवच लगाने में 50 लाख रुपए प्रति किलोमीटर का खर्च आएगा, जबकि विश्व में ऐसी प्रणाली लगाने में करीब दो करोड़ रुपए खर्च होते हैं।
स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया ने कहा है कि अब तक सत्तानवे प्रतिशत वयस्क आबादी को कोविड का पहला टीका लगाया जा चुका है। उन्होंने कहा कि राष्ट्र शत प्रतिशत पात्र लोगों को पहला टीका लगाने के लक्ष्य की ओर तेजी से बढ़ रहा है। राष्ट्रीय कोविड टीकाकरण अभियान के अंतर्गत अब तक 178 करोड़ उनतीस लाख से अधिक टीके लगाए गए हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया कि कल 24 लाख चौरासी हजार से अधिक टीके लगाए गए। स्वस्थ होने की दर अठानवे दशमलव छह चार प्रतिशत है। कल तेरह हजार से अधिक लोग स्वस्थ हुए, जबकि लगभग छह हजार लोगों में संक्रमण की पुष्टि हुई। देश में अभी उनहत्तर हजार आठ सौ सत्तानवे कोविड रोगियों का उपचार किया जा रहा है। कल 201 लोगों की मृत्यु हुई। अब तक सतहत्तर करोड़ नौ लाख से अधिक कोविड जांच कराई गई हैं। कल नौ लाख तेईस हजार से अधिक जांच की गई।
पाकिस्तान के उत्तरी शहर पेशावर की एक शिया मस्जिद में हुए जबरदस्त बम धमाके में कम से कम छप्पन नमाजी मारे गए और एक सौ चौरानवे घायल हो गए। स्थानीय पुलिस अधिकारी ने बताया है कि पेशावर के पुराने हिस्से में मौजूद कूचा रिसालदार मस्जिद में ये धमाका ऐसे समय में हुआ जब नमाजी जुम्मे की नमाज के लिए वहां इकट्ठा थे। घायलों को संकरी गलियों के रास्ते एम्बुलेंस में नजदीकी अस्पताल तक पहुंचाया गया। मृतकों की संख्या अभी और बढ़ सकती है, चूँकि हमले में घायल कुछ लोगों की हालत काफी गंभीर है।
पेशावर के पुलिस प्रमुख मोहम्मद एजाज खान ने जानकारी दी है कि हिंसा तब शुरू हुई जब मस्जिद के बाहर तैनात पुलिसकर्मियों को दो हथियारबंद हमलावरों ने निशाना बनाया। एक हमलावर और एक पुलिसकर्मी की गोलीबारी में मौत हो गई, जबकि एक पुलिस अधिकारी घायल हो गया। इसके बाद दूसरे हमलावर ने दौड़ते हुए मस्जिद में प्रवेश किया और बम धमाका कर दिया। प्रत्यक्षदर्शियों के अनुसार कम से कम डेढ़ सौ नमाजी मस्जिद के भीतर मौजूद थे। अभी तक किसी ने धमाके की ज़िम्मेदारी नहीं ली है। पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान ने इस बम हमले की निंदा की है।
यूक्रेन में जारी रूस के हमलों के नौवें दिन वैश्विक शेयर बाजारों में गिरावट दर्ज की गई। सोने और अमरीकी डॉलर की कीमतें कई सालों के उच्चतम स्तर पर पहुँच गई हैं। यूक्रेन स्थित यूरोप के सबसे बड़े परमाणु बिजली घर पर रूसी सेना के कब्जे की खबरों से अमरीकी डॉलर की मांग में तेजी के बीच कई विकासशील देशों की मुद्राओं में भारी गिरावट आई। रूस पर पश्चिमी देशों के प्रतिबंधों के कारण आपूर्ति बाधित होने के कारण कच्चे तेल, सोना और एल्यूमीनियम की कीमतों में उछाल आया है। विशेषज्ञों के अनुसार कई रूसी बैंकों का संपर्क अंतरबैंक भुगतान प्रणाली स्विफ्ट से काटे जाने से उद्योग जगत पर असर पड़ने की संभावना है। कई यूरोपीय देशों को रूस की पाइपलाइन के जरिए आपूर्ति की जाने वाली गैस पर निर्भरता के कारण कठिनाइयों का सामना करना पड़ सकता है। रूस यूक्रेन संघर्ष का असर कृषि उत्पादों और उर्वरकों पर भी पड़ा है। भारतीय आयात पर भी इसका असर पड़ने की आशंका है। लड़ाई लंबे समय तक जारी रहने की स्थिति में वैश्विक आपूर्ति श्रृंखला बुरी तरह प्रभावित हो सकती है। रूस यूक्रेन संघर्ष के भारत सहित वैश्विक अर्थव्यवस्था पर असर के बारे में आकाशवाणी के समाचार सेवा प्रभाग ने वरिष्ठ आर्थिक विशेषज्ञ पुनीत जैन से बात की।
विश्व की अर्थव्यवस्था काफी मुश्किल दौर से गुजर रही है। अभी पेंडेमिक का असर कुछ कम ही हुआ था कि इतने में हम देख रहे हैं कि रशिया और यूक्रेन में जो वॉर की सिचुएशन क्रिएट हुई है उससे काफी असर हुआ है। और सबसे बड़ा जो क्राइसिस है वो क्रूड ऑयल प्राइसेस, जो इंडिया इंपोर्ट करता है, नब्बे प्रतिशत हम क्रूड ऑयल इंपोर्ट करते हैं और उसके प्राइसेस एक सौ बीस डॉलर पहुँचे हैं। इससे हमें बहुत बड़ा झटका लगेगा क्योंकि इन्फ्लेशन के बढ़ने की आशंका है और यदि इन्फ्लेशन बढ़ता है तो उससे इकोनॉमिक ग्रोथ, एम्प्लॉयमेंट और जो गरीब सेक्शन ऑफ सोसाइटी है उनको बहुत फर्क पड़ता है। इन्फ्लेशन को नीचे लाने के लिए हमें इंटरेस्ट रेट्स को बढ़ाना पड़ेगा। लेकिन मैं ये कहना चाहूँगा कि भारत बहुत अच्छी स्थिति में है, हमारे फंडामेंटल्स बहुत अच्छे हैं, फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व हमारे रिकॉर्ड स्तर पर हैं और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया भी इन्फ्लेशन के सिचुएशन काफी अच्छा मेंटेन कर रहा है। मुझे लगता है कि भारत इस सिचुएशन को काफी अच्छे तरीके से हैंडल कर सकता है और उसके लिए हम तैयार हैं।
ये समाचार आकाशवाणी से प्रसारित किए जा रहे हैं। ताज़ा समाचार जानने के लिए आप हमारे Twitter handle at A I R news Hindi को फॉलो कर सकते हैं।
ये आकाशवाणी है। आईसीसी महिला क्रिकेट विश्व कप आज से न्यूजीलैंड में शुरू हो गया। मांगानुई में आरंभिक मैच में न्यूजीलैंड के साथ खेलते हुए वेस्टइंडीज ने न्यूजीलैंड को तीन रन से हरा दिया। वेस्टइंडीज ने निर्धारित 50 ओवर में नौ विकेट पर दो सौ उनसठ रन बनाए। जवाब में न्यूजीलैंड की टीम दो सौ छप्पन रन ही बना सकी।
मोहाली में श्रीलंका के साथ पहले क्रिकेट टेस्ट मैच के पहले दिन का खेल समाप्त होने तक भारत ने छह विकेट पर तीन सौ सत्तावन रन बना लिए थे। इससे पहले भारत ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया। रविंद्र जडेजा 45 और रविचंद्रन अश्विन 10 रन बनाकर क्रीज पर हैं। ऋषभ पंत ने छियानवे, हनुमा विहारी ने अट्ठावन रन की पारी खेली, जबकि अपना सौवां टेस्ट खेल रहे विराट कोहली ने 45 रन बनाए। मयंक अग्रवाल 33 रन और कप्तान रोहित शर्मा उनतीस रन बनाकर आउट हुए। टेस्ट कप्तान के रूप में रोहित शर्मा का ये पहला मैच है।
दुनिया के महान स्पिनरों में शुमार ऑस्ट्रेलिया के शेन वॉर्न का दिल का दौरा पड़ने से निधन हो गया। निधन के समय शेन वॉर्न थाईलैंड में थे। बावन साल के वॉर्न टेस्ट क्रिकेट में ऑस्ट्रेलिया की ओर से सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज थे। उन्होंने 145 टेस्ट मैचों में 708 विकेट लिए। एक दिवसीय क्रिकेट में उन्होंने दो सौ तिरानवे विकेट लिए थे।
आजादी का अमृत महोत्सव के अंतर्गत आइए अब सुनते हैं आकाशवाणी की विशेष प्रस्तुति आजादी का सफर।
आजादी का अमृत महोत्सव। आजादी का सफर आकाशवाणी के साथ एक राष्ट्र का उदय।
भारत का गौरवशाली स्वतंत्रता संग्राम आधुनिक विश्व के महानतम संघर्षों में से एक है। आकाशवाणी समाचार आपके लिए प्रतिदिन इस संग्राम की एक झलक लेकर आता है।
आजादी का सफर श्रृंखला की 200वीं कड़ी में आज हम स्वतंत्रता सेनानी रिपुदमन सिंह को याद कर रहे हैं, जिनका जन्म 4 मार्च अठारह को हुआ था। नाभा के महाराजा हीरा सिंह के पुत्र रिपुदमन सिंह को 1906 से 1908 के दौरान शाही विधान परिषद के सदस्य के रूप में नामित किया गया था। वे आमतौर पर अंग्रेजों के आलोचक थे और उन्होंने देशद्रोही बैठक विधेयक के खिलाफ मतदान किया था।
दिसंबर 1911 में पिता की मृत्यु के बाद रिपुदमन सिंह नाभा लौट आए और जनवरी 1912 में वहाँ का शासन संभाला।
एक शासक के रूप में राजनीतिक अधिकारियों और उपराज्यपालों के साथ रिपुदमन सिंह का व्यवहार काफ़ी उदार था। उन्होंने कांग्रेसी पुरुषोत्तम दास टंडन को मुख्यमंत्री बनाया और कांग्रेस समर्थक बैरिस्टर सर एर्डली नॉर्टन को भी नियुक्त किया। उन्होंने राजकुमारों के सम्मेलनों में संधि के अधिकारों और राजकुमारों की स्वायत्तता पर ज़ोर दिया।
रिपुदमन ने अपने क्षेत्रों में गदर से जुड़े कार्यकर्ताओं की उपस्थिति की अनदेखी की। उन्होंने बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना के लिए धन दिया। रिपुदमन सिंह ने राजनीति के तिलक स्कूल के एक सत्र की अध्यक्षता की और तिलक स्वराज कोष में योगदान भी दिया।
उन्होंने बॉम्बे क्रॉनिकल और इंडियन डेली हेराल्ड जैसे कांग्रेस समर्थक समाचार पत्रों को वित्तीय मदद दी। उन्होंने गोपाल कृष्ण गोखले, मदन मोहन मालवीय, लाला लाजपत राय और मोतीलाल नेहरू जैसे राष्ट्रवादी नेताओं के साथ बैठकें की। पंजाब में अकाली आंदोलन के दौरान रिपुदमन सिंह ने ननकाना साहिब में अपने प्राणों की आहुति देने वालों को सम्मानित करने के लिए शहीद दिवस मनाया।
ਹੱਥ ਜੋੜ ਪ੍ਰਣਾਮ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੱਖ ਵਾਰ ਲੱਖ ਵੀਰ ਕਰੇ। ਦੇਸ਼ ਆਜ਼ਾਦੀ ਖਾਤਰ ਜਿੰਨਾ ਹੱਸ ਹੱਸ ਲੱਖਾਂ ਕਸ਼ਟ।
रिपुदमन सिंह को नाभा के शासन से खुद को अलग करने के लिए मजबूर किया गया और बाद में उन्हें देहरादून भेज दिया गया।
शिरोमणि गुरुद्वारा प्रबंधक समिति और शिरोमणि अकाली दल ने उनकी बहाली का मुद्दा उठाया और 1923 से 1925 के दौरान एक लंबा आंदोलन जैतो मोर्चा चलाया। रिपुदमन सिंह ने देहरादून से सरकार की आलोचना करना जारी रखा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने भी उनके समर्थन में प्रस्ताव पारित किए।
1925 में गुरुद्वारा कानून लागू होने और अकाली आंदोलन को वापस लेने के बाद 1928 में रिपुदमन सिंह को औपचारिक रूप से अपदस्थ कर दिया गया और एक राजनीतिक कैदी के रूप में मद्रास प्रेसिडेंसी में कोडई कनाल भेज दिया गया।
कई राष्ट्रीय नेताओं ने उनकी रिहाई के प्रयास किए, लेकिन सरकार ने उनकी नहीं सुनी। रिपुदमन सिंह कोडईकनाल में बिल्कुल अकेले थे, जब स्वतंत्रता के लिए एक लंबी और लगातार लड़ाई के बाद दिसंबर 1942 में उनकी मृत्यु हो गई। इस महान भारतीय को हमारा नमन।
हम स्वतंत्रता सेनानी बुलुसु सांबा मूर्ति को भी याद कर रहे हैं, जिनका जन्म 4 मार्च 1886 को तत्कालीन मद्रास प्रेसिडेंसी के गोदावरी ज़िले में हुआ था। उन्होंने कोंडा वेंकटपाया पंतुलु के एक भाषण से प्रेरित होकर कानून का पेशा छोड़ दिया और 1920 में असहयोग आंदोलन में शामिल हो गए।
सांबा मूर्ति एक सच्चे गांधीवादी थे और उन्होंने रोजमर्रा की जिंदगी में गांधीवादी सिद्धांतों को अपनाया। 1923 में वे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के काकीनाडा अधिवेशन की आयोजन समिति के सदस्य बने। वे पूर्ण स्वराज की मांग करने वाले पहले नेताओं में शामिल थे।
अप्रैल 1930 में उन्होंने काकीनाडा के पास चोलांगी में नमक सत्याग्रह में भाग लिया। उन्हें गिरफ़्तार कर लिया गया। वे 1937 के मद्रास विधानसभा चुनाव में खड़े हुए और मद्रास विधान परिषद के अध्यक्ष चुने गए। 1937 से 1942 तक वे इस पद पर रहे और फिर भारत छोड़ो आंदोलन के मद्देनजर इस्तीफा दे दिया।
సుజల విమల కీర్తనలో సుఫలాశయ వర్తనలో జలం లేక ఫలం లేక జనం ఎండుతున్నది.
सांबा मूर्ति आंध्र आंदोलन आंध्रोदयम से भी जुड़े थे। जब पोट्टी श्रीरामुलु ने उन्नीस सौ बावन में आंध्र प्रांत के गठन के मुद्दे पर मद्रास में आमरण अनशन करने का फैसला किया तो सांबा मूर्ति ने इसके लिए उन्हें अपना निवास दे दिया। हम इस महान देशभक्त को नमन करते हैं।
हम इंडियन नेशनल आर्मी आईएनए के सदस्य दीप सिंह को भी याद कर रहे हैं। हरियाणा में जन्मे दीप सिंह एक सिपाही के रूप में स्वेच्छा से आईएनए में शामिल हुए और तीसरी गुरिल्ला रेजिमेंट में सेवाएँ दी। 4 मार्च 1944 को बर्मा में अंग्रेज़ों के खिलाफ लड़ाई में भाग लेने के दौरान उनकी मृत्यु हो गई। हम इस महान शहीद को नमन करते हैं।
इसके साथ ही आजादी का सफर आकाशवाणी समाचार के साथ श्रृंखला का ये अंक समाप्त हुआ। मिलते हैं कल अगली कड़ी में।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जनरल एसएफ रॉड्रिग्स के निधन पर दुख व्यक्त किया है। ट्वीट संदेश में श्री मोदी ने कहा कि भारत को मज़बूत बनाने की दिशा में जनरल रॉड्रिग्स की असाधारण सेवा और योगदान के लिए राष्ट्र उनका ऋणी रहेगा।
प्रधानमंत्री ने कहा कि जनरल रॉड्रिग्स को उनकी गहरी रणनीतिक समझ के लिए जाना जाता है।
अब एक नजर कल के मौसम के पूर्वानुमान पर। सबसे पहले देश के चार महानगरों के मौसम का हाल। राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में दिन में तेज हवा चलने का अनुमान है। मुंबई और कोलकाता में आसमान साफ रहने की संभावना है। चेन्नई में आमतौर पर बादल छाए रहने के आसार हैं। उत्तर भारत में श्रीनगर में आंशिक रूप से बादल छाए रहेंगे। जम्मू में आसमान साफ रहेगा। लेह और गिलगित में आंशिक रूप से बादल छाए रहेंगे। मुजफ्फराबाद में आमतौर पर आसमान साफ रहेगा। देश के पूर्वोत्तर हिस्से गुवाहाटी में आसमान साफ रहेगा। शिलोंग, कोहिमा और ईटानगर में कहीं कहीं बादल छाए रहेंगे। अगरतला में धुंध छाए रहने के आसार हैं। न्यूनतम तापमान 15 डिग्री और अधिकतम 32 डिग्री सेल्सियस के बीच रहने की संभावना है। सूचना और प्रसारण मंत्रालय ने भारतीय फिल्म जगत को आश्वासन दिया है कि फिल्म पायरेसी से निपटने के लिए उन्नीस सौ बावन के सिनेमेटोग्राफ में समुचित संशोधन का प्रस्ताव रखा जाएगा। एक वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से फिल्म परिसंघों की बैठक में विचार विमर्श के दौरान सूचना और प्रसारण सचिव अपूर्व चंद्रा ने कहा कि फिल्म उद्योग के प्रतिनिधियों से सलाह मशविरा करने के बाद पायरेसी निरोधक आवश्यक कदम उठाए जाएंगे।
अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने यूक्रेन संकट की फिर समीक्षा की। ऑपरेशन गंगा के तहत विशेष उड़ानों के जरिए यूक्रेन के पड़ोसी देशों के रास्ते अब तक लगभग दस हजार आठ सौ भारतीय वापस लाए गए। अगले 24 घंटों में वायुसेना के चार ग्लोबमास्टर विमान सहित 16 उड़ानें संचालित की जाएंगी। संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद ने यूक्रेन में मानवाधिकारों के कथित उल्लंघन की निगरानी के लिए जांच आयोग नियुक्त करने का निर्णय किया। मणिपुर में विधानसभा चुनाव के दूसरे और अंतिम चरण की सभी तैयारियां पूरी, मतदान कल सुबह सात बजे से शाम चार बजे तक होगा। उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव के सातवें और अंतिम चरण का प्रचार कल संपन्न होगा। रेलगाड़ियों को टकराने से बचाने के लिए कवच प्रणाली का सफल परीक्षण। पाकिस्तान के पेशावर में शिया मस्जिद में बम विस्फोट में छप्पन लोग मारे गए। मोहाली में श्रीलंका के साथ पहले क्रिकेट टेस्ट मैच के पहले दिन का खेल समाप्त होने तक भारत की छह विकेट पर तीन सौ सत्तावन रन। और माउंट मांगानुई में आईसीसी महिला क्रिकेट विश्व कप के अपने आरंभिक मैच में वेस्टइंडीज ने न्यूजीलैंड को तीन रन से हराया। इसके साथ ही समाचार संध्या का ये अंक समाप्त हुआ। नमस्कार।